नमस्कार साथियों, Bhairav agriculture classes and academy Gangapur city के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो साथियों, आपको पता है जैसा कि आज जो एग्जाम था बारहवीं क्लास का लास्ट एग्जाम कृषि जीव विज्ञान का था, कृषि वर्ग के छात्रों का, तो आज जो एग्जाम है वो कंप्लीट हो गए हैं। और साथियों आपको पता ही है कि अभी जो अपनी रेस है वो अभी कंप्लीट नहीं हुई है। और आपको पता ही होगा कि बीएससी agriculture के लिए अपन को आगे अभी तो रणनीति अपन को सेट करनी है। क्यों? क्योंकि इसमें बीच में एक पहाड़ बनकर के जेट और सीयूटी जो रखे हुए हैं, अगर अपन उनको अगर पार करते हैं तभी चल के अपन बीएससी जो agriculture से है वो अपन कर सकते हैं। तो साथियों आप बिल्कुल भी अभी अपनी जो रेस है उसको बिल्कुल भी नहीं रोकें। आपको मैं बता देता हूं कि अभी प्रेजेंट टाइम में जेट और सीयूटी, सीयूटी के अंतर्गत जो अपन के icar है, icar में जो टॉप agriculture की जो यूनिवर्सिटी आती है और साथ में जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है उसमें सिलेक्शन के लिए जो एक प्रकार से सीयूटी जो एग्जाम करवाती है, एक प्रकार से जो नेशनल लेवल का एग्जाम है, और साथ साथ में जेट का जो अपन के राजस्थान, राजस्थान में जिससे अपन को कॉलेज और यूनिवर्सिटियां मिलती हैं उनके जो फॉर्म है, उनमें एंट्रेंस एग्जाम के जो फॉर्म है साथियों वो अभी चल रहे हैं। और आपको मैं बता दूं कि जेट के जो फॉर्म है उनकी जो लास्ट डेट है वो 15 अप्रैल है, और सीयूटी जो के फॉर्म पहले तो हालांकि इसकी लास्ट डेट 27 मार्च थी, परंतु इसको बढ़ा करके 31 मार्च कर दिया है। तो जिन भी साथियों ने या जिन भी विद्यार्थियों ने जो भी बीएससी agriculture करना चाहते हैं, चाहे वो कृषि वर्ग से हो ग्यारहवीं और बारहवीं में, चाहे वो बारहवीं में मैथ से हो, चाहे वो साइंस या फिर बायोलॉजी से हो, तो अगर वो कोई भी स्टूडेंट जो साइंस स्ट्रीम से है या फिर agriculture स्ट्रीम से है, यदि वो बीएससी agriculture करना चाहता है तो उसके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है ये। क्यों? क्योंकि अभी आप बारहवीं के साथ ही अपना जो सीट है वो आप सुनिश्चित कर सकते हो। तो साथियों बिल्कुल भी आप बिल्कुल मत घबराओ। मैं आपको बता देता हूं कि जिन भी साथियों ने, जिन भी विद्यार्थियों ने फॉर्म नहीं भरा है वो अपना जो फॉर्म है वो लास्ट डेट का इंतजार न करके जल्दी से जल्दी फॉर्म भर दें। और जिन्होंने फॉर्म भर दिया है, तैयारी करने का सोच रहे हैं, इधर उधर जाने का सोच रहे हैं, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लो साथियों, बिल्कुल भी अब बिल्कुल भी उदयपुर नहीं जाना, बिल्कुल भी जयपुर नहीं जाना, अपने ही शहर गंगापुर सिटी में। और मैं आपको बता दूं अभी Bhairav Agriculture Academy के द्वारा एक सेकंड ब्रांच जो कि करौली में, करौली में आपको बताई होगा अपनी है दो ब्रांच, मेन ब्रांच अपनी गंगापुर सिटी, सेकंड ब्रांच अपनी करौली में, वहां पर नए क्रैश कोर्स स्टार्ट किए जा रहे हैं। तो साथियों मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में पूरी डिटेल जो है। देखो जेट का और सीयूटी का जो क्रैश कोर्स है वो स्टार्ट किया जा रहा है। साथियों जेट और सीयूटी इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही फीस, दोनों ही कोर्स कराने की जिम्मेदारी सिर्फ एक फीस में। एक फीस, फीस क्या रहने वाली है साथियों? फीस मात्र 9000 रहने वाली है जब तक कि आपकी एग्जाम नहीं लग जाए, चाहे वो जेट की हो चाहे सीयूटी की हो। जेट की जो एग्जाम है वो आपकी 2 जून को है और सीयूटी की जो एग्जाम है वो आपकी 15 मई से और 30 मई के बीच में आपकी कभी भी लग सकती है। तो साथियों जो हमारे यहाँ पर जो जेट का और सीयूटी का जो पहला जो बैच है वो आपका कल 29 मार्च से शुरू हो रहा है और सेकंड जो बैच है वो आप वो अपने यहाँ पर 5 अप्रैल 2024, मतलब 5 अप्रैल आने वाली है, उससे शुरू होने वाला है। साथियों बिल्कुल भी सेकंड बैच की तरफ मत, पहले ही बैच में ज्वाइन करो क्योंकि टाइम कम है। सिर्फ और सिर्फ आप ये समझो दो महीने हैं, दो महीने की एक सटीक रणनीति के साथ आप अपना सिलेक्शन है वो सुनिश्चित करना कर सकते हो बिना साल गवाए। साथियों बारहवीं के साथ ही सिलेक्शन आप पा सकते हो। काफी विद्यार्थी है पहले भी हमारे यहाँ पर पढ़े थे, सिर्फ क्रैश कोर्स में काफी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है जेट में, सिर्फ और सिर्फ क्रैश कोर्स में ही, क्रैश कोर्स में ही। तो मैं आपको बता देता हूं कि जो पहला जो बैच है वो अपना 29 मार्च से शुरू हो रहा। और दूसरी चीज अपने यहां पर गंगापुर सिटी में, जो गंगापुर सिटी में अपनी जो ब्रांच है उसमें जो विद्यार्थियों का टाइम रहेगा वो सुबह 9 बजे का रहेगा। करौली में, करौली में जो करौली में जो अपनी ब्रांच है उसमें जो विद्यार्थियों का समय रहेगा वो शाम 3 बजे का रहेगा। और मैं आपको बता देता हूं कुछ हमारे यहाँ की जो विशेषता है उनके बारे में। साथियों पहली बात तो अपने यहाँ पर हॉस्टल की आपको सुविधा रहेगी, साथ साथ में प्रत्येक सप्ताह मतलब प्रत्येक साप्ताहिक आपका जो टेस्ट है बिल्कुल ओएमआर बेसिस पर, जैसे ही भी आपका जेट में टेस्ट लगता है उस बेसिस पर आपका टेस्ट लिया जाएगा, साप्ताहिक मूल्यांकन किया जाएगा, साथ साथ में आपका रैंक वाइज रिजल्ट उसी दिन संडे के दिन ही आपको आ, मतलब घोषित कर दिया जाएगा, ताकि आप प्रत्येक सात दिन में अपना एनालिसिस कर सके कि अपनी जो पढ़ाई है वो किस प्रकार से चल रही है। साथियों मैं आपको कुछ बता देता हूं, लास्ट ईयर हमारे संस्थान में ये मानो कि सिलेक्शनों की तो भरमार हो गई, मतलब इतने कम समय में, इतने सीमित समय में एक अच्छी और सटीक रणनीति के साथ में जो हमने सिलेक्शन दिए हैं, शायद ही आसपास के क्षेत्र में किसी भी संस्थान ने इस प्रकार से सिलेक्शन नहीं दिए। साथियों मैं आपको बता देता हूं कि अपने आप पर icar, जो कि icar बोला जाता है कि अपन के इंडियन लेवल का एक प्रकार का या नेशनल लेवल का एक प्रकार का थोड़ा टफ एक प्रकार का आ, मतलब पेपर आता है इसका, परंतु उसमें भी हमारे यहां से 10 विद्यार्थियों का icar में सिलेक्शन हुआ है, जिसमें से पांच विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका बारहवीं के साथ ही बिना साल गवाए अपने icar की टॉप यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन हुआ। मैं आपको बताता हूं, जैसे अपनी बारहवीं के साथ ही भरतलाल मीना है, इसको तमिलनाडु तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, जो कि देश की तुमको पता ही होगा देश की टॉप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियों में शामिल है। दूसरी Acharya N G Ranga agriculture university जो हैदराबाद तेलंगाना में, जहां पर मनराज मीना, इसके बाद में विशाल मीना का नवरसी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि गुजरात में है। तो साथियों ऐसे भी करीब मतलब दस विद्यार्थियों का अपने यहाँ से icar में सिलेक्शन हुआ। और मैं आपको बता देता हूं अपने यहाँ से जेट में, जेट में अपने यहाँ से 35 से 40 बच्चों का, जिसमें ज्यादातर जो विद्यार्थी हैं वो बारहवीं के साथ ही उनका सिलेक्शन हुआ है। मैं आपको बता दूं, देखो जो जैसे दीपक दीपक है, शंकर है, पवन है, गजानंद, सचिन, ये सारे के सारे जो बच्चे हैं वो अपने यहाँ के जेट के जो बच्चे हैं और इनका सिलेक्शन हुआ है और ये अभी अपनी जो तैयारी है वो कर रहे हैं। साथियों मैं आपको बता देता हूं हमारे यहाँ पर जो सफलता है उसका कारण ये है कि हमारे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ विषय विशेषज्ञों द्वारा ही अध्यापन करवाया जाता है, है ना। हमारे यहाँ पर मोटिवेशनल स्पीकर जो कि विक्रम जी हैं, मनोज जी हैं, मनोज जी प्रेजेंट टाइम में कृषि विभाग राजस्थान सरकार में है, साथ साथ में विक्रम जी हैं वो भी डबल ए आर ओ के पद पर अपने कृषि विभाग में ही है। तो उनके द्वारा आपको गाइड मिलता है यहाँ पर, तो उससे आपका सिलेक्शन है वो सुनिश्चित हो जाता है। और साथियों और सारी चीज है और भी बाकी की किस प्रकार से आपको सिर्फ दो महीने की तैयारी में एक किस प्रकार से सटीक रणनीति अपनानी है, वो किस प्रकार से आपको पढ़ना है, तो वो मैं आप इनवाइट करूंगा विक्रम जी सर, वो अभी अपने यहाँ ही हैं, तो विक्रम जी सर आपको बताएंगे कि किस प्रकार से सिर्फ दो महीने की सटीक रणनीति में आप जेट के, जेट के द्वारा या फिर icar के द्वारा अपन के भारत की या राजस्थान की टॉप agriculture यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन पा सकते हैं। हाँ जी,
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपको पवन जी ने कब बैच स्टार्ट हो रहा है, कब आपका icar का, कब cuet की लास्ट डेट है, उसके बारे में सब आपको पवन जी ने बता दिया। दोस्तों मेरे को यहाँ पर इनवाइट किया है कि आपको आपके पास में अभी चल रहा है अपना लगभग 28 मार्च हुआ है, तो अपने पास में करीब दो महीने हैं और इस दो महीने में आपको किस प्रकार से जेट को पास करके, cuet को पास करके जो देश के टॉप यूनिवर्सिटीज है या राजस्थान की जो टॉप यूनिवर्सिटीज है, अच्छे कॉलेज है, उनमें किस तरीके से प्रवेश आपको पाना है, उसके लिए मेरे को थोड़ा सा इन्होंने इनवाइट किया है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर अभी पवन जी ने आपको बताया कि अपना कल से ही मतलब 29 तारीख से यहाँ पर बैच शुरुआत किए जा रहे हैं जेट और cuet के। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो बैच स्टार्ट किए जा रहे हैं तो उससे हट के मैं थोड़ा सा आपको ये बताऊंगा कि आपको किस तरीके से आपको तैयारी करनी है और किस तरीके की रणनीति आपको सेट करनी पड़ेगी ताकि आपको इस सीमित समय जो आपके पास में है इसमें आप अच्छी जगह पर सिलेक्शन पा सकते हो। अभी काफी जो विद्यार्थी है उनके दिमाग में कई बार ये रहता है कि आ, अभी दो महीने हैं, डेढ़ दो महीने हैं, बच्चे जो है आपके साल भर तैयारी करते हैं, जयपुर तैयारी करते हैं, उदयपुर तैयारी करते हैं, वो उनका सिलेक्शन होगा, हमारा तो सिलेक्शन हो ही नहीं सकता। तो इन चीजों को आप थोड़ा सा दूर हटा के थोड़ा जो मैं बता देता हूं यहाँ पर आपको किस तरीके से आपका सिलेक्शन हो सकता है, चाहे वो साल भर से तैयारी कर रहे हो, चाहे कहीं पे भी तैयारी कर रहे हो, अगर आप जो मेरे द्वारा बताई गई रणनीति के हिसाब से आप अगर तैयारी करोगे तो कहीं ना कहीं आप जो सरकारी कृषि विद्यालय है उनमें आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आप प्रवेश ले सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जेट के पैटर्न के बारे में ज्यादातर विद्यार्थियों को पता ही होगा। मैं आपको बता देता हूं कि जो जेट में जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं दोस्तों 120 क्वेश्चन आते हैं। आपको सबको पता है कि एक तो आती है बायोलॉजी का, जो है आपके 40 क्वेश्चन आते हैं। आपके agriculture के जो कृषि विज्ञान है उसके आपके 40 क्वेश्चन आते हैं, और एक आपका रसायन विज्ञान जिसको अपन केमिस्ट्री इंग्लिश में बोलते हैं उसके भी अपने 40 क्वेश्चन आते हैं। तो कुल मिला के ये जो क्वेश्चन है आपके 120 क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा इस बार आपको थोड़ा सा ऐड कर दिया है कि इस बार भी जो राजस्थान सरकार है उसके हिसाब से यहाँ पर यूनिवर्सिटीज ने भी चार ऑप्शन की जगह, चार विकल्प की जगह पर वहां पर एक पांचवा विकल्प भी वहां पर ऐड कर दिया है। इसको देखते हुए भी जो कट ऑफ है वो थोड़ी कम जाएगी। काफी विद्यार्थियों को समझ में नहीं आएगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो यहाँ पर जो है कोचिंग का मतलब ये होता है कि आपको किस तरीके से ओएमआर सीट भरनी है, क्या-क्या गलती आपको नहीं करनी है, पर एक प्रॉपर गाइडेंस आपको मिलना चाहिए, उसे अपन कोचिंग कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर 40 क्वेश्चन बायोलॉजी मतलब जीव विज्ञान के, 40 agriculture और 40 रसायन विज्ञान के आते हैं। तो यहाँ पर अगर अपन देखें कि जो 40 क्वेश्चन है इसको आप अच्छी तरीके से 11वीं और 12वीं जो है क्लास उसमें आप अच्छी तरीके से कृषि विज्ञान को, agriculture को आप पढ़ते हैं तो आपके पास में ये करीब 40 क्वेश्चन यहाँ पर स्पेशल agriculture के हो जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों अगर जीव विज्ञान की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर जो पोर्शन रहता है वो 30 प्लस 10 का रहता है, मतलब 30 क्वेश्चन तो आपके प्योर जो है आपकी बायोलॉजी के आते हैं और 10 क्वेश्चन आपके agriculturebiology जिसकी अभी आप आज ही एग्जाम देके आए हो कृषि जीव विज्ञान के, उसके आपके 10 क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर अगर अपन देखेंगे agriculture का तो 40 क्वेश्चन तो आपके बिल्कुल agriculture के हो गए, 10 आपके agriculturebiology के हो गए, और यहाँ पर अगर देखें आप केमिस्ट्री के रसायन विज्ञान के तो 40 क्वेश्चन में से यहाँ पर भी आपके 10 क्वेश्चन कृषि रसायन के जो आपके agriculture केमिस्ट्री 12वीं में चलती है वहां से क्वेश्चन आते हैं आपके 10 क्वेश्चन। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये करीबन करीबन 60 क्वेश्चन आपके केवल और केवल agriculture सब्जेक्ट से संबंधित है, जिसको आप अच्छी तरीके से 11वीं और 12वीं में पढ़ते हो, वो 60 क्वेश्चन यहां पर आपके आते हैं। अगर आप यहां पर अपन देखें कि जो 60 क्वेश्चन है इनके अगर देखें तो एक क्वेश्चन आपका 4 नंबर का आता है, तो लगभग ये जो क्वेश्चन हो, नंबर हो जाते हैं वो हो जाते हैं लगभग 240 नंबर। दोस्तों अगर पिछली बार की कट ऑफ के बारे में मैंने थोड़ा सा एनालिसिस किया था, उसमें मैंने देखा था कि जो सरकारी कॉलेज है वो लगभग 150, 160, 170 पर भी अच्छे जो है कृषि महाविद्यालय जो सरकारी है वो मिल गए थे। लेकिन अगर देखा जाए 240, 250 या इससे भी ज्यादा नंबर अगर ले लेते हैं तो वहां पर अच्छा जो कॉलेज है, जो पुराने कॉलेज है, वो आपको एडमिशन आसानी से दिलवा देंगे। लेकिन अगर देखें यहाँ पर 60 क्वेश्चन को तो आपने बिल्कुल भी टच नहीं किया है। अगर 60 क्वेश्चन में से अगर आप 5-5 क्वेश्चन, 10-10 क्वेश्चन में नॉर्मल तैयारी के लिए बता रहा हूं, मैं तो कहूंगा कि आप इनको सबको करो, लेकिन अगर मैं तो बता रहा हूं कि मिनिमम आप सोच रहे हो कि भाई कैसे सिलेक्शन होगा, तो अगर आप इसमें से मिनिमम 5-5 क्वेश्चन, 6-6, 7-7, 8-8 क्वेश्चन भी अगर कर देते हैं तो गारंटी से आप राजस्थान के टॉप जो कृषि के जो कॉलेज है उनमें आप क्या कर सकते हो, एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको समझ में आया है कि किस तरीके से अगर आप agriculture पे अच्छी तरीके से आपने ध्यान दिया है और अच्छी तरीके से आप ध्यान दोगे, साथ ही साथ में आप बायोलॉजी और केमिस्ट्री पे भी थोड़ा ध्यान दोगे तो आप अच्छी तरीके से आप जो यहाँ पर जेट में अच्छा तरीके से आप क्या पा सकते हो, सिलेक्शन पा सकते हो दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों ये थोड़ी सी रणनीति का हिस्सा है कि इसको आपको किस तरीके से क्या करना है, आपकी रणनीति सेट करनी है। आप ऐसा नहीं कि नहीं मेरा तो सिलेक्शन होगा ही नहीं, वहां तो साल भर से दो साल से तैयारी कर रही है, ऐसा कुछ नहीं होता। सबसे ज्यादा जो करंट नॉलेज रहता है जो बारहवीं के स्टूडेंटों का रहता है, क्योंकि देखो आपने अभी agriculture, agriculturebiology और agriculture केमिस्ट्री को अच्छी तरीके से पूरे साल भर तैयारी करके पढ़ा है, जबकि जो एक साल ड्रॉप कर गए हैं स्टूडेंट वो इससे थोड़ा दूर हो जाते हैं। तो आपके लिए बढ़िया है, आपको थोड़ा सा केमिस्ट्री और बायोलॉजी पे थोड़ा थोड़ा ध्यान दे दोगे, बाकी agriculture पे तो आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। Thank you. सही है और क्या?